राम राम किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे हम गेहूं की खेती की। गेहूं की खेती 70 से 80 दिनों को हो चुका है तो हमें इसमें क्या स्प्रे डालना चाहिए जिससे आगे चलकर हमें अच्छे से दाना मिले, अच्छे से पैदावार देखने को मिलते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि गेहूं की खेती 140 से 150 दिनों का होता है, जिससे हम आसानी से हर वर्ष इसका बुआई करते हैं, जिससे हम अच्छे से पैदावार भी पाते हैं और कई नुकसान देखने को मिलता है। तो इसी के बाद में हमें 70 से 80 दिनों का हमारा फसल हो चुका है गेहूं का, तो हमें इससे क्या स्प्रे डालें जिससे हमें दुगनी दुगनी पैदावार देखने को मिले हमारे गेहूं की फसल में, जिससे हम अच्छे से दानेदार पैदावार पा सकते हैं। दोस्तों आगे चलकर हमें कौन कौन सी स्प्रे करने वाले हैं इस वीडियो में जाने से पहले आप हमारी वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार जरूर से सब्सक्राइब करते हुए जाएगा, क्योंकि ऐसी वीडियो की जानकारी हम लाते रहते हैं। दोस्तों गेहूं की खेती 40 50 60 दिनों के बीच में हम तो यूरिया का खूब स्प्रे किए हैं, यानी कि छिड़काव किए हैं गेहूँ की फसल में। यूरिया तो अपना काम कर चुका है दोस्तों। अब बारी है जीरो बावन चौंतीस बोरोन और फंगसाइड के बारे में, जिससे हम अच्छे से दोगुनी तीन गुनी फसल को बढ़ा सकते हैं, अच्छे से पैदावार पा सकते हैं। चलो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम जीरो बावन चौंतीस और बोरोन का किस तरह हमारे फसल को बढ़ाने के लिए मददगार होता है। तो जीरो बावन चौंतीस में आप सभी को देखने को मिलेगा जीरो परसेंट नाइट्रोजन और साथ में फास्फोरस बावन परसेंट और साथ में देखने को मिलेगा चौंतीस परसेंट पोटास, जिससे हमारे फसल का बहुत ही उपयोग है। जिस तरह नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है उसी तरह फास्फोरस और पोटास की भी ज़रूरत पड़ती है दोस्तों। किस तरह ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इसमें फास्फोरस की मात्रा हम डालेंगे तो अच्छे से फूल फल लगने की संभावना बढ़ जाती है, जिससे अच्छे से पैदावार देखने को मिलता है। क्योंकि इसका इसका स्प्रे करने से हमारे फूल अच्छे से ग्रो करेगा और साथ में फल आने की संभावना बढ़ जाएगी, जिससे इसको भोजन क्रिया मिल जाएगा आसानी से। उस तरह यह अपने पत्तियों में फैलाव करेगा और साथ में इसका भोजन ग्रहण करके अपने फूलों फल को तेज़ी करेगा, जिससे हमारे फसल को अच्छे से देखने को मिलता है, बालियाँ भी अच्छी आती हैं और दाना भी जल्दी लगने का संभावना रहता है दोस्तों। जिस तरह पोटास की ज़रूरत पड़ती है, पोटास इसका प्रकाश संश्लेषण क्रिया करता है, जिससे भोजन भोजन की मात्रा को बढ़ा देता है और आसानी से पत्तियों में जाकर और अच्छे से जड़ में जाकर इसका प्रकाश संश्लेषण क्रिया को बहुत बढ़ाता है। क्योंकि ठंड में पोटास की ज़रूरत बहुत ही मात्रा लगती है दोस्तों, जिससे यह गर्मी अर्जित करता है, जिससे प्रकाश संश्लेषण अच्छे से बने रहे। और ठंड के लिए तो रामबाण है पोटास। आप पोटास के गेहूँ में जरूर छिड़काव कीजिएगा, जिससे आपका फसल बहुत ही सुरक्षित रहेंगे। अब आगे जान लेते हैं बोरोन। बोरोन का किस तरह हमारे गेहूँ की फसल में कार्य करता है दोस्तों, यानी काम करता है। तो चलो जान लेते हैं गेहूँ की फसल में बोरोन इस की कार्य करता है। जिस तरह का पोल्यूशन पोल्यूशन अच्छे से बना रहेगा, उसी तरह हमारे जो फल लगते हैं यानी बालें लगते हैं उसको अच्छे से ऊर्जित करेगा यानी पोट करेगा, जिससे दाना अच्छे से भर जाए, जिससे कोई भी दाना कमज़ोर है उस दानों को भरने की काम करता है दोस्तों। जिस तरह अच्छे से बालियाँ आएगा उसी तरह दाने भी पोट रहेंगे। कोई किसान भाई कहते हैं कि हमारे बालियाँ तो कम आई हैं और इसमें अच्छे से उत्पादन देखने को नहीं मिला है, यानी छोटे छोटे दाने देखने को मिला है, उस तरह बड़े दाने देखने को मिलता है आपके बोरोन के छिड़काव करने से, क्योंकि पॉल्यूशन अपने तरफ खींचेगा और अच्छे से हमारे पौधे, गेहूं के पौधे को अच्छे से नर्म अवस्था करेगा और जल्दी से इसका बालियों को जल्दी भरने के लिए कार्य करेगा, जिससे हमें आगे चलकर बहुत सारे अच्छे से बाली देखने को मिलेगा, पोट और स्वच्छ और तंदुरुस्त बाली देखने को मिलेगा, जिससे हम अच्छे से पैदावार पा सकते हैं। दोस्तों, आप जीरो बावन चौंतीस की स्प्रे कर चुके हैं, आप बोरॉन का भी स्प्रे कर चुके हैं, इसका कार्य भी जान चुके हैं। दोस्तों, अब बारी है दोस्तों फंगासाइड। फंगासाइड हम कब छिड़काव करना चाहिए दोस्तों? जब भी आप कम फल फूल आने के पहले छिड़काव करना है दोस्तों। जिस तरह आपके जब भी कोई भी पौधा गल रहा है, यानी इसमें पीलापन, दाग धब्बे जैसे कि फफूंद देखने को मिल रहा है, तो आप उसे ज़रूर से छिड़काव कीजिएगा, क्योंकि इसमें आपका फल डैमेज होने के कम संभावना रहेगा और अच्छे से आपका पौधा ग्रो करेगा। और साथ में कई कीटों को भी आपके फंगस के कारण कई फसल बर्बाद देखने को मिलता है और वो बचा सकते हैं अपने फसल को फंगसाइड के छिड़काव करने से। अब साथ में कोई भी कीट लगता है तो आप उसमें इंसेक्टिसाइड भी छिड़काव कर सकते हैं, आपका बीच बीच में जो आपका ज़रूरत पड़ने पर। चलो अब बात कर लेते हैं, आप गेहूं की खेती कर रहे हैं तो अब हमें एक एकड़ में कितना इसका डोज डालना चाहिए दोस्तों, यानी छिड़काव कर सकते हैं। जैसे जीरो बावन चौंतीस का आप डेढ़ के जी पर एकड़ इसमें स्प्रे कर सकते हैं। आपके डेढ़ लीटर के पानी में आप इसका घोल बनाकर जरूर छिड़काव कीजिएगा एक एकड़ में जीरो बावन चौंतीस का। जब भी आप बोरॉन का स्प्रे कर रहे हैं, आप सौ ग्राम बोरॉन ले लीजिएगा, जिससे आप इसमें प्रति एकड़ के हिसाब से आप डेढ़ लीटर पानी में आपका एक ग्राम छिड़काव कीजिएगा, जिससे आप अच्छे से मुनाफा पा सकते हैं। इसका स्प्रे करके आप अच्छे से पैदावार को बढ़ा सकते हैं। और साथ में फंगासाइड आप अपने अनुसार से आप छिड़काव कर लीजिएगा, जिससे आप अच्छे से पैदावार पा सकते हैं और फसल को बचा सकते हैं। चलो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो ये जानकारी कैसा लगा आप सभी को अच्छा लगा तो हमारी वीडियो को जो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो की जानकारी हम लाते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जय जोहार संगवारी हो।